ला रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel let's easy to learn पे। यहाँ हम लाते हैं आपके लिए क्वेश्चंस विद कॉन्सेप्ट। दोस्तों यहाँ पर हम आपके सारे क्वेश्चंस Sub-Topic Wise लाते हैं। जैसा कि आप लोग को पता है, अभी हम percentage की सीरीज चला रहे हैं, जिसमें बच्चों आपने हमारे इसके पहले कई पार्ट के वीडियोस देख लिए होंगे। अगर आप नहीं देखें तो इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाके वॉच कर सकते हैं वीडियोज़ को। और फ्रेंड्स ये डन है, अगर आपने सारे वीडियोज़ को वॉच कर लिया तो percentage के जितने भी टाइप के क्वेश्चन हैं, जितने भी Sub-Topic हैं, वो सारे Sub-Topic आपके क्लियर हो जाएंगे। आप किसी बुक का भी क्वेश्चंस आप सेकंड्स में सॉल्व कर पाओगे। तो बच्चों आज चलते हैं हम आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चंस पे, जो कि मेरा Sub-Topic पे बेस्ड है, परीक्षा पर आधारित। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम जो भी क्वेश्चंस हमारे परीक्षा के ऊपर आधारित होते हैं, जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम बेस्ड, वो सारे क्वेश्चंस का हम वन बाय वन करके डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं बच्चों। जैसा कि आप पहला क्वेश्चन देख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक प्रतिभागी को सफल होने के लिए चालीस परसेंट अंक चाहिए, उसे एक सौ नब्बे अंक मिले किंतु एक सौ नब्बे अंकों से फेल हो गया, पूर्णांक ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको पता है किसी भी एग्ज़ाम में आप बैठते हैं तो उसका जो मैक्सिमम मार्क होता है किसी भी एग्ज़ाम का हंड्रेड परसेंट होता है। वैसे हमने मान लिया इसका भी जो मैक्सिमम मार्क होगा कितना होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। अब क्या हुआ, हंड्रेड परसेंट मार्क होता है। अगर आपको एग्ज़ाम में क्वालिफाई करना है, पास होना है, तो आपको एटलीस्ट फोर्टी परसेंट mark ज़रूरी है। आप फोर्टी परसेंट मार्क पाएंगे तभी आप पास होंगे, अदरवाइज़ आप फेल हो जाएंगे। लेकिन बच्चे को कितना मिला, हमें बोला गया सफल होने के लिए चालीस परसेंट मार्क्स चाहिए। हमने मान लिया हमारा जो मैक्सिमम मार्क है बच्चों वो हंड्रेड परसेंट है और पास होने के लिए एटलीस्ट हमें चालीस परसेंट मार्क चाहिए। अब बच्चे ने जो नंबर प्राप्त किया है वो एक सौ नब्बे अंक लाया है। कितना लाया है, एक सौ नब्बे अंक। और बच्चों एक सौ नब्बे अंक से फेल भी हो गया है, असफल भी हो गया है। अगर उस बच्चे को एक सौ नब्बे अंक और मिल जाए तो बच्चा क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। और बच्चों यदि वो पास हो जाएगा तो किसके बराबर हो जाएगा, चालीस परसेंट के इक्वल हो जाएगा। यानी हम कह सकते हैं चालीस परसेंट this equal to तीन सौ अस्सी, अठारह उन्नीस दूना अड़तीस, तीन सौ अस्सी हो गया। यानी चालीस परसेंट बराबर बच्चों तीन सौ अस्सी अंक हो गए। तो एक परसेंट का जब हम वैल्यू निकालेंगे तो हम लिखेंगे तीन सौ अस्सी बटे फोर्टी। Because हमें चाहिए पूर्णांक बच्चों, तो हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड परसेंट से। Because हमने मैक्सिमम मार्क कितना मान रखा है हंड्रेड परसेंट। हम इसे काटेंगे, चालीस दूना अस्सी, चालीस बीस दूना चालीस, बीस पंचे सौ, दो से काटते हैं बच्चों, दो एक नम दो, दो नौ अट्ठारह, जीरो, उन्नीस पच्चीस पंचानवे, और हमारा पूर्णांक कितना हो गया, नौ सौ पचास हो गया। I hope कि बच्चों क्वेश्चंस आपको समझ में आया होगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना था। तो अभी बच्चों हम लोग चलेंगे अपने सेकंड क्वेश्चन पे, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या है।
जब बच्चों हम सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं तो यहाँ पर क्वेश्चन जो हमारा है, एक परीक्षार्थी तीस परसेंट अंक प्राप्त करके पाँच अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, यानी उसको थर्टी परसेंट मार्क मिलता है और वो पाँच अंकों से फेल हो जाता है। एक अन्य विद्यार्थी चालीस परसेंट अंक प्राप्त करके आवश्यक न्यूनतम अंकों से दस अंक अधिक प्राप्त करता है, यानी जो भी पास मार्किंग का नंबर था उससे उसे टेन नंबर्स अधिक मिलते हैं। उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने हैं? अगर उसको पास होना है तो एटलीस्ट उसे कम से कम कितना नंबर चाहिए कि वो एग्ज़ाम अपना क्वालिफाई कर सके। अब बच्चों होता क्या है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे अच्छा मेथड क्या हो सकता है? हमने एक्चुअली में हमें चाहिए क्या, उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक चाहिए। लेकिन अगर हमसे यहाँ पूर्णांक पूछता, उत्तीर्ण प्रतिशत पूछता, न्यूनतम अंक पूछता तो हम सारी चीज़ों को बता सकते हैं। देखो बच्चों, जब भी सवाल आए इस तरह का परीक्षा का, आप हमेशा मान लो कि हमारा जो मैक्सिमम मार्क होता है वो कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। अब एक बच्चा थर्टी परसेंट नंबर पाता है और एक बच्चा फोर्टी परसेंट नंबर पाता है, ऐसा हमें क्वेश्चन में बोला गया है। जो थर्टी परसेंट पाया वो पाँच अंक से फेल हो गया, अगर उसको हम फाइव नंबर दे देंगे तो वो बच्चा क्या हो जाएगा, पास हो जाएगा। और बच्चों वहीं पर दूसरा बच्चा फोर्टी परसेंट नंबर पाया और पास होने से दस नंबर अधिक पा गया, अगर हम उसका दस नंबर कम कर देंगे तो उसका बच्चों क्या हो जाएगा, वो सिर्फ पास रहेगा, क्योंकि वो पास तो हुआ ही था, प्लस टेन नंबर और भी पा गया था। अगर वही इसका मैं टेन नंबर माइनस कर दूंगा तो वो सिर्फ पास रहेगा। अब इस तरीके से दोनों बच्चों क्या हैं, पास हैं, दोनों के नंबर क्या होंगे, इक्वल होंगे। अब बच्चों जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो हम कह सकते हैं कि नंबर को हम वन साइड कर लेते हैं, फाइव मार्क और ten mark one side, percent को बच्चों हम वन साइड कर लेते हैं। तो इस तरीके से यहाँ हमारा हो जाएगा टेन परसेंट का जो वैल्यू वो फिफ्टीन मार्क हो जाएगा। अगर टेन परसेंट का वैल्यू <coughs> फिफ्टीन मार्क है तो प्यारे बच्चों आप बताओ वन परसेंट का वैल्यू क्या होगा, फिफ्टीन अपान टेन यानी वन पॉइंट फाइव मार्क, एक दशमलव पाँच हो गया। ये हमारा क्या हो गया, एक परसेंट का वैल्यू हो गया। अब अगर हमें पूर्णांक चाहिए तो हमें पता है पूर्णांक हमारा हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड में अगर वन पॉइंट फाइव से गुणा करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एक सौ पचास हमारा मैक्सिमम मार्क हो जाएगा। अगर ऐसा पूछा गया होता तो हम ऐसा करते। अब बच्चों हमें पूछा गया है उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक कितने चाहिए, तो हम क्या करेंगे, चाहे इसका थर्टी परसेंट निकाल लो, उसमें फाइव प्लस ऐड कर दो, पास आ जाएगा, पास मार्क, या फोर्टी परसेंट निकाल के टेन नंबर लेस कर दो। तो अगर बच्चों हम इसका थर्टी परसेंट निकालते हैं तो हम सभी को पता है इसका थर्टी परसेंट फोर्टी फाइव आएगा।
यानी जो बच्चा थर्टी परसेंट पाया था वो फाइनली फोर्टी फाइव मार्क पाया था और फाइव नंबर से फेल हो गया था। अगर उसको वही फाइव नंबर और मिल जाएगा तो पा जाएगा पचास नंबर और हो जाएगा बच्चों पास। यही था आपका पास मार्किंग कि उससे उत्तीर्ण होने के लिए कितना नंबर चाहिए। तो यहाँ से आपने निकाला मैक्सिमम मार्क, यहाँ से पास मार्किंग। अगर आपको चाहिए पास percentage बच्चों कितना परसेंट पाया कि वो पास हो जाए, तो हम सभी को पता है हमें पचास नंबर चाहिए पास होने के लिए, कितने में से, डेढ़ सौ में से। तो बच्चों ये इसका कितना परसेंट है, आप इसे काट कर सकते हैं। तो यहाँ आ जाएगा तीन पचास तीन और तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट उसे चाहिए उत्तीर्ण होने के लिए। अगर हमसे पास percentage पूछा गया होता तो हम ऐसा भी कर सकते थे, यानी हमारे तीन आंसर आ सकते हैं एक ही सवाल से, चाहे पास मार्किंग पूछे, पास नंबर पूछे, न्यूनतम अंक या पास percentage या मैक्सिमम मार्क पूछे। तो इस तरीके से बच्चों इनके क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि आपको पता है, हम एक क्वेश्चन लाते हैं जो भी आधारित पे, जैसे मैंने परीक्षा के ऊपर लाया बच्चों, तो इतने क्वेश्चन से हमारे सारे क्वेश्चंस नहीं हो सकते हैं, और भी डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस percentage परीक्षा के ऊपर बनते हैं, तो उन क्वेश्चनों का भी जिक्र कर लेते हैं। अभी बच्चों हम लोग चलेंगे अपने सेकेंड टाइप के जो percentage के क्वेश्चंस बनते हैं उनके ऊपर, और उनका भी जिक्र करते हैं आज के इस वीडियो में। बच्चों दूसरे टाइप का जो क्वेश्चंस बनता है वेन डायग्राम के ऊपर बनता है। जैसा कि आप क्वेश्चन देख रहे हैं, एक परीक्षा में साठ परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में तथा सत्तर परसेंट गणित में उत्तीर्ण हुए। यदि बीस परसेंट विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण रहें और पच्चीस सौ विद्यार्थी दोनों विषय में उत्तीर्ण रहें तो कुल परीक्षार्थियों की संख्या कितनी थी। तो बच्चों जब भी ऐसा सवाल आए तो आप एक वेन डायग्राम बना लिया करो, जिससे कि चीज़ें आसान हो जाएंगी। और आप ध्यान देना यहाँ पर लिख क्या रहे हैं, जो बीच का वैल्यू देगा दोनों का, सबसे पहले आपको वही देखना है। दोनों को आपका क्या दिया है बच्चों कि आप बीस परसेंट विद्यार्थी ऐसे हैं जो दोनों में फेल हुए हैं, यानी आप यहाँ जो लिख रहे हो फेल वाले का लिख रहे हो कि इतना दोनों में फेल हुए हैं। ये इस बात को डिसाइड कर देता है कि अब आपको यहाँ भी फेल परसेंट लिखना है और यहाँ भी फेल परसेंट ही लिखना है। इस बात का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। अब जैसे बोला कि साठ परसेंट बच्चे अंग्रेजी में और सत्तर परसेंट गणित में उत्तीर्ण हुए। बच्चों आप खुद सोचो, एक सब्जेक्ट तो हमारा इंग्लिश है और एक हमारा मैथ है। तो बच्चों इंग्लिश में साठ परसेंट पास हुए हैं तो फेल कितने हुए होंगे, फोर्टी परसेंट। मैथ में सत्तर परसेंट पास हुए हैं तो फेल कितने हुए होंगे, तीस परसेंट। लेकिन बच्चों जो इंग्लिश में फोर्टी परसेंट पास हैं, इनमें ट्वेंटी परसेंट बच्चे ऐसे भी हैं जो कि दोनों में फेल हैं। यानी अगर हम बात करें केवल केवल इंग्लिश में कितने बच्चे फेल हैं, तो बच्चों ये निकल के आएगा सिर्फ ट्वेंटी परसेंट, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट। और वैसे ही हमें क्या करना है, फोर्टी में से ट्वेंटी लेस कर देना है। वैसे ही अगर हम बात करेंगे ओनली मैथ में कितने फेल हैं, तो थर्टी में से ट्वेंटी लेस करेंगे टेन परसेंट। और फिर बच्चों पता है कि दोनों में जो फेल है उनकी संख्या ट्वेंटी परसेंट है, तो एक बात निकल के आई जो ओवरऑल फेल हैं वो कितने फेल हैं, फिफ्टी परसेंट। बच्चों ये हो गया टोटल फेल बच्चे कितने, फिफ्टी परसेंट। अब बच्चों की जो संख्या होती है बच्चों वो हमेशा हंड्रेड परसेंट ही होती है। कितना होती है, हंड्रेड परसेंट। अगर आप निकालेंगे पास percentage तो हंड्रेड में से फेल वाले को लेस कर देना होगा, तो निकल आएगा फिफ्टी परसेंट है जो दोनों में पास है। और इनकी संख्या आपको दिया है पच्चीस सौ। बच्चों फिफ्टी परसेंट बराबर पच्चीस सौ, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे हो जाएगा हंड्रेड परसेंट बराबर पाँच हज़ार, यानी इनकी संख्या हो गई, कुल बच्चों की संख्या कितनी हो गई, पाँच हज़ार। तो बच्चों वेन डायग्राम के ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिनको आपको सॉल्व करना है। तो इनके ऊपर थोड़ा सा और भी क्वेश्चंस देख लेते हैं जो परीक्षा के ऊपर बेस्ड होते हैं और वेन डायग्राम के ही क्वेश्चंस बनते हैं। बच्चों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, एक परीक्षा में बयालीस परसेंट अभ्यर्थी गणित में, बावन परसेंट अभ्यर्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, सत्रह परसेंट दोनों विषय में अनुत्तीर्ण रहे, दोनों विषय में छियालीस बच्चे उत्तीर्ण हुए, तो कुल अभ्यर्थियों की संख्या कितनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चों वही करना है जैसा अभी हम लोगों ने किया, वेन बना लेना है। दो सब्जेक्ट है, एक गणित है और एक अंग्रेजी है। दोनों का जो दिया है बच्चों सत्रह परसेंट दिया है और फेल दिया है, सत्रह परसेंट दिया है और फेल दिया है। अब ये बात कंफर्म हो गया कि हमें यहाँ भी फेल का ही लिखना है और यहाँ भी हमें फेल वाला ही लिखना है। और अच्छी बात ये रही कि दोनों जो हमें दिया गया है बयालीस परसेंट गणित में, बावन परसेंट अंग्रेजी में, अनुत्तीर्ण का ही दिया गया है। तो बच्चों मैथ में बयालीस परसेंट फेल हैं और अंग्रेजी में बावन परसेंट फेल हैं। जैसा अभी आप लोगों ने ऊपर किया था सिमिलरली वैसे ही हमें यहाँ पर करना है। अगर हम बात करें ओनली मैथ में फेल, तो बच्चों हमें बयालीस में से सत्रह लेस करना पड़ेगा, पच्चीस आ जाएगा। और अगर हम देखेंगे ओनली इंग्लिश में फ़ेल, तो हमें बावन में से सत्रह लेस करना पड़ेगा, पैंतीस परसेंट आ जाएगा। और हम देखेंगे दोनों में फ़ेल तो सत्रह परसेंट है। तो ओवरऑल बच्चों अगर हम देखें टोटल फेल कितने हैं, तो हमें ऐड कर लेना है यहाँ पर पच्चीस, पाँच, तीस, तीस और तीस, साठ, सत्रह, सतहत्तर, सेवेंटी सेवन परसेंट है जो टोटल फेल है। अब बच्चों अगर आपको पास निकालना है, पास कितने बच्चे हैं, तो हंड्रेड में से यही आपको लेस कर देना है सेवेंटी सेवन, यानी ट्वेंटी थ्री परसेंट बच्चे दोनों में पास हैं। और बच्चों ट्वेंटी थ्री परसेंट का वैल्यू आपको दिया है फोर्टी सिक्स, इसलिए वन परसेंट का value forty six upon twenty three, because हमें चाहिए हंड्रेड परसेंट, क्योंकि टोटल संख्या जो होती है बच्चों वो हंड्रेड परसेंट होती है। तेईस दूना छियालीस और टोटल बच्चों की संख्या टू हंड्रेड।
I hope कि बच्चों आपने क्लियर किया होगा इस पार्ट के वीडियो को, यानी परीक्षा पे आधारित जो हम लोगों ने सवाल पढ़ा इसको आपने अच्छे से क्लियर किया होगा। और बच्चों ऐसे ही सारे वीडियोस को अगर आपने क्लियर कर लिया तो आप ये मान के चलिए आप बहुत अच्छे तरीके से percentage के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। आप मेरे जितने भी वीडियोज़ अपलोड हुए हैं percentage के सारे वीडियोज़ अगर आप देख लेंगे तो किसी भी बुक का सारा क्वेश्चन आप बड़े आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। उसका रीज़न ये है बच्चों क्योंकि हम Sub-Topic Wise आपको पढ़ा रहे हैं, यानी उस चैप्टर में पर्टिकुलर जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे टाइप हम आपको दे दे रहे हैं। तो जब आप इस तरीके से पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं सारे क्वेश्चंस ऑटोमेटिकली आपसे हो ही जाना है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बच्चों अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो लाइक शेयर subscribe जरूर करिएगा, लोगों में शेयर करिएगा और बच्चों ताकि हमारा भी मोटिवेशन बना रहे और हम आपको ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ प्रोवाइड कराते रहें। तो ठीक है बच्चों, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी बच्चे को जय हिंद बच्चों।